Hii everyone, नमस्कार, सलाम, सत श्री अकाल। Welcome back to my channel Haridwar family vlogs. कैसे हैं आप सब, कमेंट करके बताइएगा। और आज मैं यहाँ बना रही हूँ rasgulle, chena rasgulle जो वाइट वाले होते हैं वो वाले। तो उसके लिए मैंने यहाँ एक लीटर दूध लिया है और उसको उबलने के लिए रख दिया है। पहले मैं छेना तैयार करूँगी, मतलब दूध फाड़ूँगी। तो उसके लिए दूध मैंने बॉयल होने के लिए रख दिया है। अब दूध में बॉयल आना है, फिर उसके बाद हम दूध को फाड़ेंगे। उससे पहले मैं दो नींबू का रस निकाल लूँगी, क्योंकि मैं नींबू से छेना बनाऊँगी। चाहे तो आप विनेगर से बना सकते हैं, दूध फाड़ सकते हैं, चाहे तो आप टाटरी से फाड़ सकते हैं, लेकिन मैं यहाँ नींबू से ही फाड़ूँगी। तो देखिए दूध में बॉयल आने लगा है हल्का हल्का सा। और ये मैं थोड़े ही बनाऊंगी क्योंकि <laughs> दूसरी बार ही बना रही हूँ, तो थोड़ी सी मन में घबराहट रहती है कि कहीं ख़राब ना हो जाए, तो इसलिए थोड़े से ही बना रही हूँ। तो देखिए दूध में उबाल आ गया है और गैस मैंने बंद कर दी है। बस उबाल ही आना है, पकाना नहीं है ज़्यादा हमको दूध को। तो बस अब मैं दूध को नीचे उतार लूँगी, देखिए, और एक मिनट के लिए इसको हिलाकर थोड़ा सा ठंडा कर लूँगी। एकदम उबलते हुए दूध में हमें नींबू का रस नहीं डालना। देखिए मैंने दो नींबू इस तरह बीज छान के उनका रस निकाल लिया है। तो बस अब एक मिनट हो गया है। अब मैं थोड़ा थोड़ा इसमें नींबू का रस डालूँगी और फिर हिलाऊँगी। और इसमें से दो नींबू के रस में से बच गया था, करीब डेढ़ नींबू का रस लगा होगा इसमें। तो देखिए कितना अच्छे से दूध फट गया है, पानी बिल्कुल अलग हो गया है और छेना हमारा पनीर अलग हो गया है। और अब मैं इसको छान लूँगी। कुछ इसलिए भी मैंने थोड़ा बनाया है क्योंकि मैं घर के दूध से ही बना रही हूँ, कोई एक्स्ट्रा दूध मैंने नहीं लिया है। और छेना भी साथ साथ तैयार कर रही हूँ, पनीर भी। अगर मैं पनीर से बनाती तो थोड़ा ज़्यादा भी बना लेती, लेकिन मैं साथ साथ ही पनीर तैयार कर रही हूँ इसका। तो देखिए यहाँ मैंने एक छलनी रख ली है एक भगोने के ऊपर, नीचे भगोना रख लिया है और ऊपर एक छलनी रख लिया है, उस पर डाल लिया है मैंने कपड़ा पतला सा। और बस अब इसको मैं पलट दूँगी। तो देखिए ये हमारा छेना तैयार हो गया है। अब मैं इसको साफ़ पानी से धो लूँगी। देखिए साफ़ पानी डाल लिया है मैंने इसके ऊपर। और इसी लुटिया से ही मैंने दूध नापा था। ये आधा लीटर की लुटिया है मेरी, तो मैंने दो लुटिया दूध चढ़ाया था, लुटिया लोटा जो भी आप बोलते हो। और बस अब मैं इसी में पानी लेकर इसको बहुत अच्छे से धो लूँगी, जिससे कि इसकी सारी खटास निकल जाए।
और अंश पानी डाल रहा है, मैं इसको चला रही हूँ अच्छे से। और बस अब इसको अच्छे से निचोड़ लेंगे। निचोड़ कर आप थोड़ी देर के लिए इसको दबाना चाहें किसी भारी चीज़ से तो दबा भी सकते हैं, नहीं तो आप टाइट से ऐसे निचोड़ भी सकते हैं। देखिए तो अच्छे से टाइट से मैंने इसको बहुत अच्छे से निचोड़ लिया है। और अब मैं इसको ठंडा होने के लिए छोड़ दूँगी यहाँ। तब तक मैं अपनी चाशनी तैयार करूँगी। तो देखिए इसको मैंने हल्का सा खोल दिया है, ये ठंडा हो जाएगा। और अब करते हैं चाशनी तैयार। चाशनी के लिए मैंने यहाँ कढ़ाई चढ़ाई है, जिससे कि थोड़ा सा चौड़ा बर्तन रहे, तो चौड़ी सी कढ़ाई चढ़ाई है मैंने। और उसमें डेढ़ कप मैंने चीनी ली है और डेढ़ कप में मैंने उसका डबल पानी डाला है, यानी कि तीन कप। और बस तीन कप पानी मैंने डाल दिया है। अब इसको चलाते हुए चीनी को हमें मेल्ट करना है। चला लेंगे, नहीं कहीं ऐसा होता है कि कभी-कभी चीनी नीचे जम जाती है, चिपक जाती है तेज़ आंच होने के कारण। आंच अभी मीडियम ही रखेंगे जब तक चीनी हमारी मेल्ट नहीं होती है। यहाँ मैं बीच-बीच में चाशनी भी चेक करती रहूँगी। और अब पनीर को अच्छे से Soft करेंगे, मसल मसल के। पनीर को कम से कम चार से पाँच मिनट हमें मसलना है, जिससे कि वो बहुत अच्छे से Soft हो जाए, चिकना हो जाए। बहुत ही चिकना सा हमें यहाँ पनीर तैयार करना है, इस तरह रगड़ रगड़ के। चार से पाँच मिनट हमें इसी तरह करना है। और फिर हम इसमें ऐड करेंगे एक चम्मच मैदा। तो देखिए मैंने एक चम्मच से ही इसमें मैदा डाल लिया है, बस एक चम्मच मैदा डालना है। अब इसको अच्छे से फेंट लेंगे, मतलब फिर से इसको अच्छे से मसलेंगे हम। इसी तरह मसल मसल के एक अच्छा Soft डो तैयार करेंगे। अब भी इसको ऐसा नहीं है कि मैदा मिक्स हो गया और हो गया, इसमें अब भी काफ़ी टाइम लगेगा। जितना हम इसको Soft करेंगे, मसलेंगे, उतना ही हमारे rasgulle अच्छे बनेंगे, फटेंगे नहीं। नहीं तो rasgulle के अंदर क्रैक रह जाएगा और वो फट जाएगा। तो बस यही है इसका कि जितना भी हम Soft करें उतना ही अच्छा है। तो देखिए मैदा अच्छे से मैंने मिक्स कर लिया है, इसको बहुत Soft सा तैयार कर लिया है मैंने। कितना अच्छा डो बनकर तैयार हुआ है। अब इसकी छोटी-छोटी गोलियां बनानी है हमें। ज़्यादा बड़े rasgulle नहीं बना रही हूँ मैं, यहाँ छोटे साइज़ के ही बना रही हूँ। तो यहाँ छोटी-छोटी गोलियाँ तोड़ के रख लूँगी मैं उसी हिसाब से, और फिर इनको राउंड राउंड शेप अच्छे से रगड़ रगड़ के, मतलब जो दबा के करना है अच्छे से, जिससे कि इसमें कोई क्रैक ना रहे। ज़्यादा हल्के हाथ से पहले नहीं करना है, पहले थोड़ा सा दबा के करना है और फिर हल्के हाथ से करना है। देखिए इस तरह से।
और पनीर ने काफ़ी घी छोड़ दिया है। देखिए कितने हाथ चिकने लग रहे हैं मेरे, जबकि इसमें कोई घी वगैरह हमने कुछ भी नहीं डाला है। मसल मसल के इतना घी इसमें आ गया है। तो बस इसी तरह से सारी गोलियाँ हम तैयार कर लेंगे, मतलब rasgulle तैयार कर लेंगे। तो देखिए rasgulle यहाँ मेरे तैयार हो गए हैं और इस डो में मेरे सिक्सटीन rasgulle तैयार हुए हैं। तो उधर चाशनी तैयार हो गई है, उबल चुकी है अच्छे से। अब मैं उबलती चाशनी में एक एक रसगुल्ला छोड़ूंगी। पहले मैं एक ही छोड़कर देख रही हूँ, थोड़ा मैंने वेट किया इसको छोड़ने के बाद और फिर एक एक करके मैं सारे rasgulle इसमें छोड़ दूँगी। देखिए इस तरह से। और मीठा कमी बनाने की कोशिश करती हूँ जिससे कि recipe भी बन जाए और ज़्यादा मीठा ना बने, नहीं तो फिर जितना मीठा बनता है घर में खाना तो उतना ही पड़ता है। तो वैसे भी अब छुट्टियों में वेट काफ़ी बढ़ गए हैं सबके, और हस्बैंड को तो शुगर है तो वो तो खाते नहीं है मीठा, तो इसलिए मैंने ज़्यादा नहीं बनाए। श्रेय भी नहीं है, पापा भी नहीं है, तो मैं बहुत ही थोड़ा सा बनाया है यहाँ पर। तो देखिए करीब पाँच मिनट हो गए हैं इनको उबलते उबलते। मैंने तीन बार इनको पाँच पाँच मिनट के गैप में दिखाया है आपको। तो इस तरह से ये चेंज होते गए, फूलते गए। देखिए, और करीब इनको पकने में बीस मिनट लगे थे, बीस से पच्चीस, बल्कि पच्चीस पच्चीस मिनट में ये तैयार हुए थे। पच्चीस मिनट मैंने इनको पकाया था। देखिए अब मैंने गैस बंद कर दी है और rasgulle इस तरह से तैयार हुए हैं। और बस अब तीन से चार घंटे के लिए मैं इनको ऐसे ही छोड़ दूँगी ठंडा होने के लिए, फिर सर्व करूँगी, फिर दिखाऊँगी आपको कि कैसे बने हैं। और अब मैं यहाँ लंच बनाऊँगी यहाँ के यहीं। ये काम मेरा rasgulle का हो गया है, वो भी मैंने सुबह ही कर लिया है क्योंकि दूध आया था तो मैंने साथ के साथ ही कर लिया। और यहाँ मैं लंच में बना रही हूँ Chowmine. उसके लिए मैंने मैंने पानी बॉयल होने के लिए रख दिया है और उसमें डाल दिया है नमक। टॉप्स की है ये Chowmine, तो ये मैं डालूँगी इसमें। देखिए इस तरह से दो टुकड़े करके डाल दिए हैं मैंने, क्योंकि ज़्यादा लंबी थी उतनी कढ़ाई में या बर्तन में नहीं आती हैं, तो इनके मैंने दो दो टुकड़े कर दिए हैं, बीच में से तोड़ के डाल दिए हैं सारी इस तरह से। बड़ा पैकेट था ये, करीब तीन बार बन गई है मेरे यहाँ, मतलब दूसरी बार मैं इस पैकेट से आज बना रही हूँ, एक बार पहले बनाई थी और एक बार और अभी बन जाएंगी। तो देखिए Chowmine मेरी उबल गई हैं, उनको मैंने अच्छे से साफ़ पानी से धो के रख दिया है। धोना बहुत ज़रूरी है जिससे कि उनका सारा स्टार्च निकल जाता है, फिर वे चिपचिपी नहीं रहती, खिली खिली रहती हैं अगर हम अच्छे से ठंडे पानी से उनको साथ साथ धोकर रख देते हैं। तो वो मैंने रख दिए हैं। और इधर मैंने कढ़ाई चढ़ा ली है, उसमें डाल लिया है ऑयल और सब्ज़ी मैंने काट के रख ली है। और देखिए साइड में Chowmine मैंने रख दी है, एक एक मतलब प्लेट में रख दिया ठंडी होने के लिए अलग अलग करके। और यहाँ एक बड़ा प्याज मैंने इस तरह से लंबा लंबा काट लिया था।
अब मैं इसको तेल में डालकर हल्का सा Soft करूँगी, बहुत ही हल्का सा Soft करूँगी और फिर इसमें डालूँगी सब्जियाँ। सब्ज़ी में मैं दो ही सब्ज़ी इसमें डाल रही हूँ, पत्ता गोभी और शिमला मिर्च, यही फ़िलहाल मेरे पास थी और यही सब्ज़ी मैंने इसमें डाल दी हैं। हरे प्याज डाल सकते हैं, वो डलती हैं हालांकि इसमें, लेकिन वो मेरे पास नहीं थी फ़िलहाल, बस ये दो सब्ज़ी थी तो मैं इन्हीं से बना रही हूँ। शिमला मिर्च भी डाल दी है मैंने और पत्ता गोभी भी डाल दी है। अब इनको तेज़ आंच पर चलाते हुए हमें सौटे करना है। और एक मैंने इसी तरह लंबा लंबा इसमें काट के टमाटर भी डाला है, जिससे कि थोड़ा सा कलर अच्छा आ जाए उसके लिए। तो देखिए अब मैं हल्की सी सब्जियों को इस तरह भून लूँगी, तेज़ आंच पर भूनना है। और अब मैंने इसमें ऐड कर दिया है सॉल्ट। सॉल्ट हल्का ही डालना है क्योंकि जब Chowmine उबाली थी तो उसमें भी सॉल्ट था। और बस अब इसको चलाते हुए थोड़ा सा भून लूँगी, फिर इसमें डालूँगी जो भी अगले इंग्रेडिएंट हैं वो। तो देखिए यहाँ मैंने सोया सॉस डाली है दो चम्मच के करीब, और अब डाल दिया है मैंने इसमें विनेगर एक से डेढ़ चम्मच, और अब मैंने इसमें डाला है केचप। चिली सॉस मेरे पास नहीं है, नहीं तो चिली सॉस भी इसमें जाती हैं, ग्रीन चिली हो रेड चिली हो, लेकिन फ़िलहाल मेरे पास कोई सी भी उनमें से अवेलेबल नहीं थी, तो इसलिए इसमें मैंने एक चम्मच शेजवान चटनी का डाला है, जिससे कि थोड़ा सा ये तीखी हो जाए। नहीं तो इसको आप ना डालें अगर आपके पास वो दोनों चिली सॉस हैं तो। बस अब सबको मिक्स करके मैं इसमें डाल दूंगी Chowmine. और आप देख सकते हैं कितनी खिली खिली Chowmine रखी हुई हैं, क्योंकि मैंने इनको प्लेट में निकाल दिया था छान के अच्छे से पानी से धो के। और बस अब अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने में थोड़ा सा इसमें टाइम लगता है। तो देखिए मैंने अच्छे से इनको मिक्स कर लिया है और Chowmine हमारी तैयार हो गई है। बहुत अच्छी देखने में भी और खाने में भी बहुत टेस्टी Chowmine थी। देखिए सब्ज़ी थोड़ी सी कम मुझे लग रही थी, सब्ज़ी आप और भी ऐड कर सकते हैं। और थोड़ा सा ग्रीन प्याज होता तो बात थोड़ी सी और अलग होती, अच्छा भी लगता वो देखने में, लेकिन मेरे पास यही था, उससे भी बहुत अच्छी बहुत टेस्टी Chowmine बनी थी। पिछली बार मैंने हक्का नूडल्स बनाए थे, उनके साथ मसाला आया था, उससे बनाए थे। और बताइएगा आप लोगों को मेरी दोनों recipe कैसी लगी। फटाफट से बनने वाली दोनों recipe हैं, कुछ भी टाइम इनमें नहीं लगता है। और सच में अलग खाने का मन हो, चाइनीज़ और स्वीट दोनों ही डिश मैंने तैयार कर दी हैं। बताइएगा कैसी लगी आपको। और फिर लंच के बाद बर्तन वर्तन करके सारे बर्तन बहुत फैल गए थे <laughs> क्योंकि पता ही है आपको दो दो सामान साथ साथ बनाए हैं।
तो अब साथ साथ मैं बनाने लगी हूँ कपड़ों की तह, क्योंकि आज सुबह कपड़े धुले थे, बहुत सारे कपड़े हो रहे थे। इस बार मैंने दो दिन के बाद कपड़े धुले हैं, तो बस मैंने सोचा अगर एक बार लेट जाऊंगी तो फिर आलस आ जाएगा, तो इसलिए मैंने कपड़ों की तह बनाना शुरू किया है आते ही बाहर से। बेडशीट वगैरह भी चेंज की थी इधर की, आज इस रूम की, उस दो तीन दिन पहले मैंने उस रूम की की थी और आज इस रूम की की है। आज डेरा उसी रूम में लगा हुआ है, हमारा ऑफिस उसी रूम में बना हुआ है, क्योंकि अब गर्मी होने लगी है तो एसी वहीं पे है। तो आज लैपटॉप और लैपटॉप वाले सब वहीं पे हैं। <laughs> मैं आज दूसरे रूम में बैठी हूँ कपड़े लेकर, नहीं तो ये मेरा काम उधर वाले रूम में होता था। तो बस मैंने सोचा चलिए तो काम कर रहे हैं, आज फिर कुछ ज़्यादा ही काम आ रहा है उनका, तो उन्हें फुर्सत नहीं है, मैं भी अपना काम कर लूँ। तो बस यहाँ मैं बैठ गई हूँ कपड़ों की तह बनाने के लिए। और अब तक मेरी तबीयत बिल्कुल ठीक थी, लेकिन इसके बाद मेरी तबीयत ढीली हो गई थी, मतलब बुखार सा लगाता है मुझे, कई दिन हो गए हैं बुखार सा लगता है हल्का हल्का, और सर में भी दर्द रहता है मेरे, तो तबीयत थोड़ी ठीक से नहीं लग रही, लेकिन काम करना है तो करना है बस, इसलिए मैं कपड़ों की तह बनाने लग गई साथ साथ, फिर छोड़ दूँगी तो पड़े ही रहेंगे। फिर इसके बाद मैं करूँगी आराम। और इधर अंश आया है पापा के रूम से, तो कुछ पूछ रहा है मुझसे आकर बार बार। वो कभी पापा के पास जाता है, कभी मेरे पास, उसका इसी तरह रहता है, एक जगह नहीं बैठता वो शांति से। तो बस कभी आ जाता है, कभी उधर चला जाता है, तो यही चल रहा है।
तो देखिए मैं किचन में आई थी आराम करने के बाद फ्रूट काटने के लिए, तो मुझे ध्यान आया चले <laughs> चलिए रसगुल्लों की सर्विंग कर देती हूँ, दिखा देती हूँ आपको कि कैसे rasgulle बने हैं। तीन घंटे के करीब हो गए हैं, तीन चार घंटे के करीब इन्हें रखे हुए। तो अब मैं इनको आपको दिखा रही हूँ। देखिए बहुत अच्छे rasgulle बने हैं और थोड़ा सा छोटा साइज़ है क्योंकि मैंने छोटे ही बनाए थे, इसलिए साइज़ तो छोटा है लेकिन हैं बहुत अच्छे। अंदर तक बहुत ही spongy rasgulle बने हैं। मतलब मन खुश हो गया मेरा कि हाँ इतने अच्छे rasgulle बन गए। और बताइएगा कैसी लगी आपको मेरी रेसिपी। और स्पंज देखिए इनका, मतलब दबा रही हूँ और साथ साथ उठ रहे हैं, मतलब फूल रहे हैं। इतने spongy rasgulle बने हैं, फूले फूले, बहुत अच्छे। तो यहाँ फ्रूट काट कर आ गई हूँ मैं इनके पास ही। इन्होंने अब लैपटॉप बंद कर दिया है दो मिनट के लिए और यहाँ फ्रूट काट कर लेकर आई हूँ। तो मैंने सोचा चलिए थोड़ी देर बैठ जाते हैं आराम से, मैं भी इनके पास ही आ गई हूँ इधर ही। तो बस यहाँ अब हम फ्रूट लेकर बैठे हैं और अब करेंगे थोड़ी सी बातें, क्योंकि आज सुबह से मैं इनके पास बैठी तक भी नहीं हूँ, क्योंकि पहले काम में लग गई और पहले सुबह का काम किया, फिर अपना किचन में लग गई, फिर कपड़ों वगैरह में लग गई और ये अपने काम में लगे हुए थे, तो इसलिए फिर मैंने हाँ रेस्ट किया बीच में। तो बस अब मैं आई हूँ इनके पास, थोड़ी देर थोड़ी देर बैठेंगे, बातें करेंगे। और आज मैंने अब तक आपसे बातें भी नहीं की हैं, सिर्फ वीडियो में ही मिल रही हूँ, सामने से कुछ भी नहीं बोला है। लेकिन आज मेरी तबीयत ना ठीक नहीं है सच में, मेरे पैर भी बहुत दुख रहे हैं, पता नहीं कई दिनों से क्या हो रहा है मेरे साथ, बहुत ही मतलब अजीब सा लग रहा है। ना ही तो बुखार आता है, थर्मामीटर चेक करती हूँ तो थर्मामीटर में बुखार नहीं है, मतलब अजीब सा लग रहा है। तो इस मेरा मन नहीं हुआ बस आज, तो आज इसी तरह मैं <laughs> यहीं से वीडियो का एंड करूँगी। सुबह के टाइम फिर भी मैं अपना काम कर लेती हूँ, लेकिन शाम के टाइम हो जाता है, पता नहीं क्यों ऐसा। अभी मैं पेन किलर लेके बैठी थी, जब लेटी थी मैं बता रही थी कपड़ों की तह बनाने के बाद, फिर मैंने पेन किलर लिया और फिर आराम किया। क्या करें, दवाई खानी पड़ती है आजकल, हर कोई मतलब हर किसी को दवाई खानी पड़ती है, कोई भी ऐसे ठीक नहीं रहता कि भाई हाँ दवाई ना खानी पड़े। और कल अंश अपने चैनल पर वीडियो डालेगा, कल अंश की नई वीडियो आएगी, तो आप देख सकते हैं। जिनको भी देखना अंश का चैनल पसंद है, उसका गाना म्यूजिक जो भी, उसके चैनल का नाम बता देती हूँ आज मैं यहाँ। वैसे तो लिंक में दिया, लिंक दिया है जिसने भी मांगा है, लेकिन आज मैं यहाँ चैनल में ही बोल दे रही हूँ। उसके चैनल का नाम है home guitar lesson.
और नीचे डिस्क्रिप्शन में भी उसका लिंक मिल जाएगा आप लोगों को, तो जिसको भी देखना है तो प्लीज़ आप देख सकते हैं। कल उसकी नई वीडियो आएगी। अब वो वीडियो डालना शुरू करेगा, क्योंकि पहले बता रही थी मैं कि उसने पेपरों की वजह से बंद कर दिया था, और फिर बच्चा है ना तब मन <laughs> थोड़ा सा हटा लेता है तो हटा लेता है। अब क्या था कि म्यूजिक क्लास वगैरह भी बंद पड़ी हुई है, तो इस वजह से प्रैक्टिस भी कम ही कर रहा था। तो लेकिन अब बोल रहा है कि मम्मी अब मैं वीडियो डाल लूँगा। तो आज मैंने उसका नाम बता दिया है आपको, home guitar lesson, तो आप चेक कर सकते हैं। तो बस अब करते हैं वीडियो का एंड। आज वीडियो में कोई मैंने ब्लॉग तो नहीं दिखाया, बस खाली रेसिपी दिखाई है, पर क्या करूं, कभी-कभी चलता है ऐसा भी। <laughs> तो अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो, मेरी रेसिपी अच्छी लगी हो, तो चैनल को सब्सक्राइब करें, like share and comment करें। अब मैं मिलूँगी आपसे कल एक नई वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।